भगवान श्री क्रिशन की जन भूमी है मत्रा। उनकी अलग-अलग लीलाओं के कई साक्षे हैं यहां पर मौझूद। यहां दैनिक आधार पर करीब 50,000 लोग पहुँचते हैं और उनके यहां तक पहुँचने का सबसे सुगम यातयात बिवस्था है भारती रेल। मत्रा के रेल्वे स्टेशन पर पहुँचने के साथ ही यात्रियों का भगवान श्री क्रिशन की अलग-अलग लीलाओं से परिचह कराने के लिए भारती रेल्वे मत्रा जंक्षन रेल्वे स्टेशन को इसी तौर पर सजाने का काम कर रहा है। हम यात्रियों को एर्पोर्ट की तरह सुविधा परदान करें। इसी को ध्यान में रखते हुए हमारा इसका लुक एर्पोर्ट लुक टाइप का देना है। मत्रा जंक्षन रेल्वे स्टेशन की तस्वीर बदलने लगी है। इसे नया रूप देने का काम तेजी के साथ चल रहा है। दीवारें भगवान क्रिशन की बाल रूप की पेंटिंग से सजने लगी हैं और इससे स्टेशन स्वभाविक तोर पर खुबसूरत भी दिखने लगा है। लोगों को भावनात्मक रूप से जोडने के साथ साथ यहां पर सुविधाएं भी बढ़ाई गई हैं। सिसी टीवी कैमरे लगाए गए हैं ताकि सुरक्षा का पूरा-पूरा खयाल रखा जा सके। यात्रियों के लिए यहां पर मॉडन टॉलेट बनाए गए हैं जहां पर साफ सफाई की बहतर वेवस्था है। स्टेशन पर लॉकर रूम बनाए गए हैं जहां पर यात्री अपना सामान सुरक्षित रख सकते हैं। इस तरह भारती रेलवे यात्रियों के साथ खुद को जोड़ने की अपनी कुशिशों में सफलता दर्ज कर रहा है। मथुरा रेलवे स्टेशन यात्रियों को भावनात्मक रूप से जोड़ने की पहल अपरोच रोड और सर्कुलेटिंग एरिया को बनाये जा रहा है बहतर। प्रवेश और निकास हौल का किया जा रहा है विकास। प्लैटफॉर्म, बुकिंग एरिया, वेटिंग हॉल सहित, दूसरी सुविधाओं को किया जा रहा है बहतर। भारी धांचे को भी दी जा रही है नई शकल। यह काफी हद तक बहुत जरूरी है बनाना भी अच्छा और इससे आने वाले यात्रियों को सुख सुधा है, अच्छी मिलेगी और ज्यादा से ज्यादा लोग दर्शन का लाब ले पाएंगे। मत्रा जंक्षन पर दस प्लैटफॉर्म्स है और उन पर यात्रियों की सुविधाओं का पूरा ध्यान रखा जा रहा है। साफसफाई के इंतजाम से लेकर बैठने की बेहतर विवस्था यात्रियों को यहां पर उपलब्द है।